हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
आज जो पूछताछ हुई है, क्या पूछताछ हुई है, क्या कोई खास बात निकलकर उसमें सामने आई है, यह जानना भी जरूरी हो जाता है। तो अपने दर्शकों को सीधे लिए चलते हैं अपने सहयोगी मनोज वर्मा के पास। मनोज, क्या पूछताछ आज हुई, कुछ पता चल पाया क्या एनसीबी को?
जी बिल्कुल, देखिए एक बहुत बड़ी खबर एनसीबी के सूत्रों से पता चल रही है। जब एनसीबी ने rhea chakraborty से ये सवाल किया कि क्या उन्होंने कभी ड्रग्स लिया है, तो rhea chakraborty ने उस सवाल के लिए हाँ किया है। जांच में तो rhea chakraborty सहयोग कर ही रही थी, लेकिन जब उनसे ये सवाल किया गया कि कभी rhea chakraborty ने ड्रग्स लिया है, तो उस सवाल के जवाब में rhea chakraborty ने हाँ किया है। अभी एनसीबी के जो सूत्र है वो अभी अंदर मौजूद हैं, अभी जो जानकारियां हैं वो और छन के आएगी।
ये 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 बहुत बड़ी खबर है मनोज। मनोज, मैं आपके पास आता हूं, अपने दर्शकों को बता दें एनसीबी के सामने ड्रग्स लेने की बात रिया ने कबूल कर ली है। एनसीबी के सामने रिया का यह कबूलनामा इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ABP News पर। ड्रग्स कनेक्शन में जो उनसे एनसीबी ने पूछताछ की है, रिया ने यह बात कबूल कर ली है कि हां मैंने ड्रग्स लिया था, उन्होंने ड्रग्स लेने की बात कबूल कर ली है। जी मनोज बताइए।
जी बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से अखिलेश, कल भी हमने अपने दर्शकों को बताया था, जो एनसीबी के सूत्रों ने हमें बताया कि जो शौविक है उसने ये साफ तौर पर बयान दिया है कि रिया, शौविक और सुशांत एक साथ मिलकर ड्रग्स लिया करते थे। उसी स-, उसी बयान के आधार पर जब एनसीबी ने rhea chakraborty से ये सवाल किया कि क्या उसने कभी ड्रग्स लिया है, तो उस सवाल के जवाब में rhea chakraborty का जवाब हाँ था। इसका मतलब साफ है कि मुश्किलें अब rhea chakraborty की बढ़ने वाली है। और भी तमाम सवाल rhea chakraborty से पूछे गए कि क्या वो ड्रग्स शौविक के जरिए ही मंगवाती थी, कि और कौन-कौन लोग थे जिनके जरिए वो ड्रग्स मंगवाती थी, और क्या ड्रग्स सुशांत को दी जाती थी। तो तमाम ऐसे सवाल किए गए हैं और उसके बाद अब कल जब पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा तो आमने सामने बैठाकर पूछताछ की जाएगी, तब और ज्यादा मुश्किल होगी रिया को जवाब देने में।
जी, और इसका इसका एक मतलब मनोज ये भी निकाला जा सकता है फिर कि जो कबूलनामा है रिया का, उसका बड़ा सीधा सा मतलब है कि इससे जुड़े जो साक्ष्य हैं वो जांच एजेंसियों के पास हैं।
जी अखिलेश।
शायद रिया ये बात समझ गई थी कि अब बच पाना उनके लिए मुमकिन नहीं है, इसीलिए ये कबूल कर ली बात उन्होंने।
जी बिल्कुल सही बात है, रिया शायद इस बात को समझ गई थी कि इस बार बच पाना मुश्किल नहीं होगा, इस बार वो झूठ नहीं बोल पाएंगे और उनका जो झूठ है वो पकड़ लिया जाएगा। यही वजह है कि इस बात पर, इस सवाल पर rhea chakraborty ने हाँ की कि हाँ उसने ड्रग्स ली थी। लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि एनसीबी ये जानना चाहती है rhea chakraborty से कि कब कब ड्रग्स rhea chakraborty ने शौविक के जरिए मंगवाया, कब कब रिया ने ड्रग्स सैमुअल मिरांडा के जरिए मंगवाया और कितनी बार दिन में ड्रग्स जो है लिया जाता था।
जी चलिए मनोज, मैं आपके पास लौटता हूं दोबारा।
तो तमाम ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब अभी आना।
अपने दर्शकों को बता दें ये सबसे बड़ी खबर ड्रग्स को लेकर रिया का कबूलनामा। रिया ने शौविक के साथ ड्रग्स लेने की चैट को सही बताया है। ड्रग्स को लेकर मैंने शौविक के साथ बात की थी, ये बात रिया ने कबूल कर ली है। रिया ने शौविक के साथ भी ड्रग्स की चैट को सही बताया है। मनोज, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण है, चैट वाली बात से भी इनकार नहीं कर रही है रिया, कह रही है कि हां वो बातचीत हुई थी।
जी बिल्कुल, देखिए चैट वाली बात से तो इनकार किया ही नहीं जा सकता, क्योंकि वो चैट जो थी वो rhea chakraborty के फोन से की गई थी और उनके भाई से बातचीत हो रही थी, तो उसको लेकर के कैसे इनकार किया जा सकता था। हालांकि चैट डिलीट कर दी गई थी, लेकिन जब ईडी ने अपनी जांच की और फोन को क्लोन किया गया तो तमाम जो ये चैट थी वो सामने आ गई क्लोन करने के बाद, और ये सारी की सारी चैट एनसीबी को दी गई।
जी
एनसीबी ने जब अपनी जांच को आगे बढ़ाया तो कहीं ना कहीं अब मुश्किलें जो है rhea chakraborty की बढ़ने वाली हैं। गिरफ्तारी की तलवार तो पहले से उनके ऊपर लटकी।
बिल्कुल, rhea chakraborty की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। आज तो उन्हें रिहाई मिल गई है, आज घर की तरफ रवाना हो गई है, लेकिन कल जब वो पूछताछ के लिए आएंगी तो क्या कल भी घर जा पाएंगी, ये बड़ा सवाल है।